Welcome to S K study success study. मैं हूं sanjay gupta, आप लोग देख रहे हैं science class 7th wind storm and cyclone का exercise. Choose the correct option. First है एयर मूव्स। फोर ऑप्शन दिया हुआ है from region of the low pressure to region of high pressure. Second option है from region of high pressure to region of low pressure. Between region of equal pressure in all direction despite the pressure. तो जो एयर मूव्स करता है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर, तो from region of high pressure to region of low pressure. Option number second correct है, from a region of high pressure to region of low pressure. High pressure से लो प्रेशर की ओर एयर मूव्स करता है। सेकेंड है which of the following sentences is correct. Which of the following sentences is correct. कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? Increased wind speed is accompanied by increased wind pressure. Second option है increased wind speed will affect, increased wind speed will affect air pressure. Reduced wind speed is accompanied by reduced air pressure and increased wind speed is accompanied by reduced air pressure. तो इसका फोर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Increased wind speed is accompanied by reduced air pressure. अगर विंड स्पीड बढ़ती है तो उसका एयर प्रेशर कम हो जाता है। तो फोर ऑप्शन करेक्ट है। अगर विंड स्पीड बढ़ती है तो एयर प्रेशर कम होगा। तो इसीलिए हम लोग देखते हैं कि जब विंड बहुत तेज़ से चलती है तो टीन शेड भी उड़ जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब जैसे टीन शेड है तो टीन शेड के ऊपर, ऊपर जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर लगता है और नीचे की ओर भी उतना ही एटमॉस्फेरिक प्रेशर लगता है। लेकिन जब अचानक विंड चलने लगे, विंड की स्पीड तेज़ हो जाती है तो ऊपर का एयर प्रेशर कम हो जाता है। जब ऊपर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाता है लेकिन नीचे का उतना ही एटमॉस्फेरिक प्रेशर बना रहता है, जिसकी वजह से टीन शेड उड़ जाते हैं। Question number C, wind, winds from the ocean carries water and bring rain. These wind are referred to as monsoon, cyclone, typhoon, none of these. तो wind from the ocean carry water and bring rain, तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा monsoon. First option monsoon.
Question number D, the swift movement of falling water droplets along with rising air create lightning and sound. This event is called monsoon, cyclone, typhoon and thunderstorm. तो इसका ऑप्शन हो जाएगा फोर, थंडरस्टॉर्म। देखिए लाइटनिंग और साउंड यानी लाइटनिंग और थंडरिंग दोनों एक साथ होती है, लेकिन हमें लाइटनिंग पहले दिखाई देती है और साउंड बाद में सुनाई देता है। ऐसा क्यों होता है जबकि दोनों घटनाएं एक साथ होती हैं, लाइटनिंग एंड थंडरिंग? लाइटनिंग पहले दिखाई देती है क्योंकि लाइट की जो स्पीड है वह साउंड की स्पीड से काफ़ी ज़्यादा है, तो लाइट की स्पीड ज़्यादा होने के कारण वह पहले दिखाई देती है, जल्दी से पहुंच जाता है अर्थ पर आकाश में, और थंडरिंग यानी साउंड की स्पीड कम होने के कारण बाद में सुनाई देता है। लाइट की speed three lakhs, three lakhs metre per second होती है, थ्री लैक्स मीटर पर सेकेंड, जबकि साउंड की स्पीड थ्री थर्टी थ्री या थ्री थर्टी के आसपास होती है मीटर पर सेकेंड। तो साउंड की स्पीड लाइट की तुलना में काफ़ी कम है, इसीलिए लाइटनिंग और थंडरिंग साथ होती है, लेकिन हमें लाइटनिंग पहले दिखाई देती है क्योंकि उसकी स्पीड तेज़ होती है। Question number E, in case of thunderstorm we should take shelter in a metal shed, take shelter in a building, lie on the ground, use an umbrella with a metal end. Option first है take shelter in a metal shed. अगर थंडर स्टॉर्म हो रहा है तो मेटल शेड के नीचे नहीं आना चाहिए। Lie on the ground, ground पर भी नहीं लेटना चाहिए क्योंकि उसमें लाइटनिंग भी होती है, लाइटनिंग जो है बिजली आ सकती है, गिर सकती है। और use an umbrella with metal end, umbrella का यूज भी हम नहीं कर सकते उस समय जिसमें मेटल लगा हुआ, क्योंकि लाइटनिंग को अट्रैक्ट कर लेगी और हम, हमें हार्म हो जाएगा। तो option number second, take shelter in a building, building में हमें शेल्टर ले लेना चाहिए उस समय जब थंडर स्टॉर्मिंग हो रही हो। F, question number F, factor affect the development of cyclone is the temperature, the wind speed and the level of humidity. तो factor affect the development of cyclone, cyclone के डेवलपमेंट को अफेक्ट करने वाला ऑल ऑफ दीज है, सभी फैक्टर हैं, टेम्परेचर है, विंड है, ह्यूमिडिटी है। Question number G, cyclone is referred as typhoon in. Cyclone को हम टाइफून भी कहते हैं और ये कहाँ कहते हैं? Both first and second option, यानी ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट है। First and second, first Japan में, सेकंड फिलीपींस में। जापान और फिलीपींस में साइक्लोन को टाइफून के नाम से जाना जाता है और अमेरिका में हरिकेन के नाम से जाना जाता है। Hurricane, H U double R I C N E, hurricane America में कहते हैं साइक्लोन को। फिल इन ब्लैंक्स देख लेते हैं। Air around us, air around us exerts, air जो हमारे चारों तरफ होता है वो क्या एक्सर्ट्स करता है? प्रेशर, एयर प्रेशर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी बोल सकते हैं, एयर प्रेशर या एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो air around us exerts pressure. Option number B, air dash on heating and contract on. Air जो होता है वह एक्सपेंड होता है हीट करने पर और कूल करने पर वो कंट्रैक्ट होता है। तो एयर फर्स्ट ब्लैंक में हो जाएगा expand, air expand on heating and contract on cooling, expand and cooling. Option number C, question number C, dash speed wind are accompanied by reduced air pressure. तो अभी हमने बताया है कि जब एयर प्रेशर कम होगा, एयर प्रेशर कम होगा तो विंड की स्पीड तेज होगी। विंड स्पीड अगर तेज रहेगा तो एयर प्रेशर कम हो जाएगा। तो यहाँ हो जाएगा रिड्यूस प्रेशर है, इसका मतलब है एयर प्रेशर कम है तो विंड स्पीड तेज होगी, यानी इंक्रीज भरा जाएगा। इसमें क्वेश्चन नंबर सी में होगा increase, increase speed wind और accompanied by reduce air pressure. Option D, air moves from a region of, air moves कैसे करता है? Region of high pressure, high pressure, इसमें फिलअप होगा हाई प्रेशर, हाई प्रेशर और इसमें फिलअप होगा लो प्रेशर, यानी कि air moves from region of high pressure to region of low pressure. Question number E, warm air is, warm air is lighter, warm air is lighter, इसमें फिलअप होगा लाइटर, मतलब हल्का, वार्म एयर हल्का होता है। Warm air is lighter than cold air and therefore, therefore rises, rises up where cooler air tends to rushes, इसमें होगा rushes तो question number E, warm air is lighter than cold air and therefore rises up, whereas cooler air tends to rushes towards the earth's surface. Question number F, as warm air rises, air pressure at that place reduced. Warm air rises up, rises, air pressure at that place is reduced. Reduced होगा, R E D U C E D, and the cool air moves to that place. यहाँ होगा cool air. तो as warm air rises, air pressure at that, at that place is reduced and the cool air moves to that place. Question number G, the air is called wind. किस तरह का एयर विंड कहा जाता है? तो जी में फिलअप होगा moving air. Moving, moving, the moving air is called wind. H, dash heating of the earth is the main cause of wind movement. Heating of the earth, कैसा heating? Uneven heating, uneven heating, इसमें होगा uneven heating. Uneven heating of the earth is main cause of the wind movement. जो विंड मूवमेंट होता है वह अर्थ के अनइवन हीटिंग के कारण होता है। I, a change in the direction of the wind current is caused by heating of the earth. इसमें भी हीटिंग ऑफ द अर्थ होगा, या हम बोल सकते हैं uneven heating of the earth. Change in the direction of wind, जो विंड की करंट, जो विंड फ्लो होता है, विंड के फ्लो होने के डायरेक्शन जो चेंज होता है वह heating of the earth, earth के हीटिंग के कारण होता है। Question number J and last, cyclone are called in Philippines. Philippines में साइक्लोन को क्या कहा जाता है? तो फिलीपींस में साइक्लोन को कहते हैं typhoon. Typhoon, cyclone are called typhoon in the Philippines. एक क्वेश्चन है जो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, cyclone are called, cyclone are called, what is called cyclone in America? America में साइक्लोन को क्या कहा जाता है? फिलीपींस में तो टाइफून कहते हैं साइक्लोन को, लेकिन अमेरिका में साइक्लोन को क्या कहा जाता है? इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। Okay, thank you.